नमस्कार दोस्तों, गुरुजी फाइनेंस में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हो, जो Rupay Credit Card है दोस्तों काफ़ी फेमस हो रहा है। सभी लोग आपको इस क्रेडिट कार्ड को खरीदने की सलाह दे रहे हैं, रिकमेंड कर रहे हैं। लेकिन मैं चाहता हूं दोस्तों कि आप ये वीडियो पहले देख लो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे ट्रांजैक्शन के बारे में बताऊंगा जिसे आप Rupay Credit Card से नहीं कर सकते हो। तो इससे पहले मैं इस वीडियो को शुरू करूं दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए मुझे अपना सपोर्ट दिखाइए ताकि मैं और भी अच्छे वीडियोस आपके लिए बना सकूं। आज के डेट में हम लोग अपने छोटे बड़े सभी ट्रांजैक्शन के लिए यूपीआई का इस्तेमाल करने लगे हैं दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही कन्वीनियंट और इजी होता है यूज़ करने के लिए। तो हम लोग यूपीआई में जनरली जो है सो अपना सेविंग अकाउंट से या फिर डेबिट कार्ड से किसी को भी यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर देते हैं, चाहे वो कोई भी ऐप के थ्रू करे, चाहे गूगल पे, पेटीएम, फ़ोनपे, भीम, किसी के थ्रू जो है हम लोग करते हैं दोस्तों। लेकिन अगर आपके पास जो है सो रुपये का क्रेडिट कार्ड है तो उससे आप UPI पेमेंट किसी को नहीं कर पाओगे। ऐसे ही आप सिर्फ जो है मर्चेंट्स को ही UPI पेमेंट कर पाओगे। तो अगर आप किसी फैमिली मेंबर या किसी को भी जो है UPI पेमेंट करना चाहते हो तो उसके पास एक प्रॉपर मर्चेंट अकाउंट होना पड़ेगा, जो कि किसी के पास हो नहीं सकता। फैमिली में जो बिजनेस करेगा उसी के पास ना मर्चेंट अकाउंट होगा। तो पहला नियम तो यही है दोस्तों। जब भी हम लोगों को किसी को सरप्राइज पेमेंट करना होता है तो हम लोग सिंपली जो है उसका मोबाइल नंबर में जो है सो मोबाइल नंबर के थ्रू UPI पेमेंट कर देते हैं दोस्तों। लेकिन आप रुपे क्रेडिट के क्रेडिट कार्ड के साथ जो है सरप्राइज पेमेंट नहीं कर पाओगे, क्योंकि कभी भी जो है इसमें आप किसी मोबाइल नंबर पे पेमेंट नहीं भेज पाओगे दोस्तों। मोबाइल नंबर से पेमेंट करना काफ़ी कन्वीनियंट हो जाता है जब बात आती है फ्रेंड्स एंड फैमिली की, क्योंकि जैसे हम जाते हैं मोबाइल नंबर पर वहाँ पर सिर्फ सर्च कर लेते हैं नाम, तो उनका ऑटोमेटिकली हमारे पास जो है सो नाम आ जाता है और उनको हम लोग सिंपली पेमेंट कर देते हैं। तो यहाँ पे जो है सो Rupay Credit Card के साथ आप मोबाइल नंबर पे पेमेंट नहीं कर पाओगे यूपीआई के थ्रू। तो जैसा कि आप सब जानते होंगे दोस्तों कि जब भी हम लोग किसी भी यूपीआई पे अकाउंट बनाते हैं तो हमें एक यूपीआई हैंडल मिलता है दोस्तों। तो आप अपने जो Rupay Credit Card है उससे कभी भी यूपीआई हैंडल्स पे पेमेंट नहीं कर पाओगे, भले वो यूपीआई हैंडल जो है सो कोई मर्चेंट का ही क्यों ना हो। आज के डेट में हम लोग सबसे ज़्यादा जो ऑनलाइन पेमेंट करते हैं दोस्तों, वो छोटे-मोटे जो वेंडर्स होते हैं, हम सब मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं, तो हमारा जो है बहुत बड़ा-बड़ा रेस्टोरेंट में ज़्यादा आना जाना नहीं रहता है। जो छोटा-मोटा जो ठेला वाला होता है, चाय वाला होता है, जो सब्जी वाला होता है, उन्हीं लोग को हम लोग जो है सो पेमेंट करते हैं, क्यूआर कोड को स्कैन करके UPI पेमेंट करते हैं दोस्तों। ऐसे छोटे-मोटे जो वेंडर्स रहेंगे उसको पेमेंट नहीं कर पाओगे, क्योंकि इसमें जो है एक नियम है, P to P M merchants को आप पेमेंट नहीं कर सकते हो। पी टू पी मर्चेंट्स किसको बोलते हैं? जिसका ट्रांजैक्शन लिमिट, ट्रांजैक्शन जो है सो एक महीने का पचास हजार से कम है, तो ऐसे जो वेंडर्स रहेंगे उसको भी आप पेमेंट नहीं कर पाओगे दोस्तों।
तो दोस्तों जो क्रेडिट कार्ड का हमें पैसा मिलता है उसे कैश में बदलने के लिए जो है सो हम लोगों को चार्जेस देना पड़ता है, या तो वो चार्जेस परसेंटेज में देना पड़ता है या फिर जो है फिक्स अमाउंट रहता है। तो अब कुछ लोग जो है सो यहाँ होशियारी कर सकते हैं कि जो है किसी दुकान से कोई सामान खरीद लिया और फिर उसको रिटर्न कर दिया और बोला रिफंड करो कैश में। तो ऐसा भी आप Rupay Credit Card के साथ नहीं कर सकते हो। आप जो है पेमेंट जिस स्थिति में दिए हो, जैसे क्रेडिट कार्ड से दिए हो, तो आपका पेमेंट क्रेडिट कार्ड में ही रिफंड होगा, ना कि आपको कैश मिलेगा। ना आप उस दुकानदार को फोर्स कर सकते हो, ना वो दुकानदार आपको देगा। तो ये भी एक नियम है दोस्तों। तो Rupay Credit Card के लिमिटेशंस के साथ साथ जो है दोस्तों फायदे भी अनगिनत हैं। इसलिए मैंने जो बेस्ट Rupay Credit Card के लिंक्स हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी हैं आपके लिए, आप चाहो तो उसे जाकर चेकआउट कर सकते हो। और अगले वीडियो में बात करेंगे दोस्तों Rupay Credit Card के जितने भी फायदे हैं, बेनिफिट्स हैं उसके ऊपर। अब बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करते हुए मुझे सपोर्ट कीजिए।